हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएंगे बेसन का चीला। इसमें आज हम वेजिटेबल डाल के बनाएंगे जिससे यह हेल्दी भी बनेगा और इसको बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे पेज को फॉलो करें। तो अब चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं बेसन का चीला बनाना। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप बेसन। सबसे पहले हम इसको डालेंगे एक मिक्सिंग बाउल में। अब मैं इसमें डालूंगी नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ी सी हल्दी, ज़्यादा नहीं डालनी है हमें, और थोड़ी सी लाल मिर्ची, ये भी हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। साथ में इसमें मैं मिलाऊंगी वन फोर टी स्पून अजवाइन। अजवाइन को हम हाथों से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे, इससे खुशबू और टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छे आते हैं। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करूंगी। पानी हमें एक साथ नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ही डालना है। अगर हम बेसन में पानी एक साथ डालेंगे तो लम्स आ जाएंगे, जिसको हटाना थोड़ा मुश्किल होता है। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है, इसमें ज्यादा पानी नहीं लगा है। अब मैं इसमें डालूंगी एक बारीक कटा हुआ प्याज, साथ में मैं मिलाऊंगी एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची। ये वन फोर्थ कप जितनी मैंने पत्ता गोभी बिल्कुल बारीक कट करके ली है, और साथ में मैंने लिया है एक टमाटर, इसको भी बारीक बारीक कट कर लिया है। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हमें पानी और नहीं डालना है, क्योंकि पत्ता गोभी, प्याज ये सभी नमक डालने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी छोड़ते ही हैं। ये सभी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है। ये देखिए, इस तरह का ये इस फ्लो में हमें चाहिए होगा। और अब लास्ट में इसमें मैं मिलाऊंगी एक चुटकी जितना खाने वाला सोडा। इसको हम लास्ट में ही ऐड करेंगे। इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। ये परफेक्ट घोल बनके हमारा तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और चीले बना लेते हैं। तवे को मैंने गैस पे रख दिया है। अब हम इसको थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस करेंगे। अब हम ये जो मिक्स हमने तैयार किया है इसको तवे के ऊपर डालेंगे।
थोड़ा सा मोटा मोटा ही रखेंगे इसको हम और लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकाएंगे। ये देखिए, इसको मैंने फैला लिया है। अभी हम इसको एक साइड से पकने देंगे। जब ये नीचे से थोड़ा थोड़ा पक जाएगा उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए, ये मूव कर रहा है, इसका मतलब ये नीचे से पक गया है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालूंगी, ज्यादा ऑयल नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है और इसको टर्न करेंगे। ये देखिए, इस साइड से बहुत ही अच्छा पक गया है। अब इसी तरह से इसको दूसरी साइड से भी हम पकने देंगे। ये देखिए, ये अच्छे से मूव कर रहा है, मतलब ये दूसरी साइड से भी पक गया है। अब हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये सिक गया है, लेकिन अब ये थोड़ा सा बीच में से कच्चा है। इसको हम थोड़ा सा ऑयल लगाकर वापस से टर्न करके थोड़ा सा और पकाएंगे। इस तरह से थोड़ा सा दबाते हुए इसको हम सभी तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए, दोनों साइड से अच्छे से सिक गया है। ये देखिए, ये चीले बनकर तैयार हो गए हैं। इसमें कितना सुंदर कलर आया है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। आप चाहें तो इसमें कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं, बस ध्यान रखिएगा इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें पकाना है। होपफुली आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यूज जरूर शेयर करें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.